सबसे बेस्ट पीजा सॉस है ये और सबसे कम इंग्रीडियंट्स में दिलने वाले हैं और इसका जाइका सूपर अस्सलाम अलेकोम वेलकम डुलाव टुको कुट यू केंडोड दुबेस प्लेस फर इजी कोकिंग टिमाटर का चिलका उतारने का ना मुझे इससे अच्छा तरीका नहीं कोई मिला ठीक है क्या करना है कांटे पे टिमाटर चड़ाया और इसको आग पे और एक मिनट से भी कम टाइम में फॉरण से इसका चिलका खुद ही फट जाता है और इसके बाद आपको फटा फट से उसक प्याज एक चोटा सा मुना सा प्याज लिए स्लाइसेज चार जवे हैं लेसन के यह हैं कुट्टीवी लाल मिर्चें और इगानो थोड़ा सा और गुड़ है और फिर है पैपर रिका कश्मीरी लाल मिर्च अब हम लेंगे एक पैन उसमें थोड़ा साइल डालें बस एक टी अब इसको ढख देंगे हम और इसको हलकी आंच पे छे मिनट के लिए पकने देना इसमें लाल कुटीवी मिर्चें भी में अभी डाल दूगी ठीक है और फिर हलकी आंच पे यह पकता रहेगा छे मिनट साथ मिनट तक अच्छा यह देखें यह छे मिनट के बाद इसका हाल है अब इसको थोड़ा सा थंडा करने देंगे हम उसके बाद इसको डालेंगे जग में और अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया और यह उसकी मज़े की प्यूरी रेडी हो गई इसको तुबार चूले पे चटाएंगे अब हमने इसको थोड़ा सा गाडा करना है अब मैं इसमें डाल दूंगी गुड और और अरगैनो थोड़ा सा नमक और कश्मीरी लाल मिच ठीक है और इसको मीडियम टू हाइफ फ्लेम पे रख लेंगे और इसको हम इसका पानी थोड़ा सुखा देंगे इसको थोड़ा कर इसको ओेंगे जाद होना थाल पै कर दूंगी यव और यह देखें अब यह गाड़ा होगी और बस इतना ही काफी है ज्यादा गाड़ा भी निसको कड़ते अब इसको उतार लें और पीजा पर लगाएं या पीजा फ्राइस बनाएं आपकी मर्जी है लेकिन इतना जबर्दस इसका जाइका था यार मैंने तो इसको एक दू चम कल एक और रेसिपी के साथ आपके साथ मुलाकात होगी और जाते जाते आप लाइक करें इस वीडियो को और शेयर करें